Hello people, welcome to our channel. हमारे चैनल पर हम hindu law की एक सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम hindu law के सारे एक्ट्स को कवर करने वाले हैं और इस वीडियो में और स्टार्टिंग हम स्टार्ट कर रहे हैं Hindu Marriage Act 1955 के साथ। तो इस वीडियो में हम Hindu Marriage Act 1955 के इंट्रोडक्शन और उसके सेक्शन 1 टू 4 को कवर करने वाले हैं। इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं कि Hindu Marriage Act है उसके अंदर total number of chapter 6 है जो इंक्लूड करते हैं 30 सेक्शंस को। ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ चैप्टर्स कितने हो गए? 6, सेक्शंस कितने हो गए? 30। उसके बाद इसकी जो डेट है जिस दिन इसको प्रेसिडेंट से एसेंट मिली थी वो है एटीन्थ मई 1955। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेट है तो इसको याद रखना आप। उसके बाद हम बात करते हैं कि ये जो एक्ट है इसका पर्पस क्या है, मतलब इसका प्रियम्बल क्या बोलता है। तो इसका प्रियम्बल बोलता है the act to amend and codify the laws relating to the marriage among Hindus. मतलब ये एक्ट है, ये इसका पर्पस क्या है? To amend and codify the laws. कौन से लॉज? जो Hindu marriage से रिलेटेड है। उसके बाद हम आ जाते हैं सेक्शन 1 के ऊपर। सेक्शन 1 है वो क-, अ, दो चीज़ें कवर करता है, टाइटल एंड एक्सटेंट। तो क्लोज 1 कवर करता है कि Hindu Marriage Act का टाइटल क्या है, तो इसका टाइटल है Hindu Marriage Act 1955, ये इसका टाइटल हो जाता है और इसका एक्सटेंट है to a whole of India. अब इसमें एक चीज़ हमको ध्यान रखने वाली है कि इसमें पहले था except the stage of state of Jammu and Kashmir, ठीक है, बट वो चीज़ अब हट चुकी है। वो क्यों हट चुकी है? क्योंकि 2019 में ये एक्ट आया है Jammu and Kashmir reorganisation act 2019, इसके फिफ्थ शेड्यूल में ये चीज़ मेंशन है कि ये चीज़ अब इससे हट चुकी है। तो इसका मतलब हुआ कि अब Hindu Marriage Act 1955 Jammu and Kashmir में भी अप्लाई होगा। तो इसका एक्सटेंड हो जाता है to the whole of India. अब इसमें क्या हुआ था, एक केस आया था सोंदुल गोपाल वर्सेस सोंदुल रजनी 2013 का। इसमें बोला था कि जो एक्ट है will apply to the Hindu domiciled in India even if they reside outside India. मतलब अगर आप हिंदू, हिंदू डोमिसाइल्ड हो इंडिया के, तो अगर आप आउटसाइड ऑफ इंडिया भी रह रहे हो तो भी आपके ऊपर ये वाला जो के, जो एक्ट है वो आपके ऊपर अप्लाई होगा। ये इस केस में बात हुई है। तो मतलब इसका एक्सटेंट कहाँ पर है, होल ऑफ इंडिया भी है और उन लोगों पर भी है जो इंडिया के डोमिसाइल्ड है और वो आउटसाइड रह रहे हैं इंडिया से, उनके ऊपर भी ये एक्ट क्या होगा, अप्लाई होगा। चलिए तो हम देखते हैं अब सेक्शन 2 क्या बात करता है। Section 2 is a very important section. क्यों? क्योंकि जो एप्लीकेशन है, इसमें एप्लीकेशन की बात कर रही है कि एप्लीकेशन ऑफ द एक्ट, इसमें इसको बताया कि ये किन किन लोगों पर ये एक्ट अप्लाई होगा। ठीक है, तो इसमें एक जो चीज़ आपको याद रखने वाली है वो ये है कि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, who is a Hindu? ये क्वेश्चन आपको मोस्टली एग्जाम्स में मिल जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कॉलेज एग्जाम से लेके बाकी एग्जाम्स में भी। तो ये जो क्वेश्चन है हु इज़ अ हिंदू, इस क्वेश्चन का आंसर ही सेक्शन टू है। मतलब इसमें अगर आपसे पूछा है हु इज़ अ हिंदू, तो आपको सेक्शन टू के जो सेक्शन सब सेक्शन है उन्हीं को मेंशन करना है, ठीक है। तो अब हम इनको देख लेते हैं कि सेक्शन टू क्या बोल रहा है। तो सेक्शन टू का क्लोज वन बोलता है दिस एक्ट अप्लाइज, मतलब ये एक्ट किन किन लोगों पे अप्लाई होता है, to any person who is a Hindu by religion, मतलब कोई भी पर्सन जो एज अ रिलीजन उसका क्या है, हिंदू है, उसके किसी भी फॉर्म में वो उस, उसको प्रैक्टिस करता हो, इंक्लूडिंग वीरशैव, लिंगायत, फॉलोअर हो, या फिर वो फॉलोअर हो किसका, ब्राह्मण, प्रार्थना और आर्य समाज का, तो उसको क्या माना जाएगा, उसको हिंदू माना जाएगा। मतलब वो रिलीजन से हिंदू हो या वो फॉलोअर हो किसका, ब्राह्मण, प्रार्थना, आर्य समाज का, या फिर वो किसी भी फॉर्म में वो उसको किसी भी डेवलपमेंट में इंक्लूडिंग वीरशैव, लिंगायत, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि इसका बी क्लोज क्या बात करता है। तो क्लोज बी बोलता है कि ये एक्ट अप्लाई होता है Buddhist, Jain, Sikh by religion. अगर कोई पर्सन है, वो क्या, कोई पर्सन है, any person who is a Buddhist, Jain और सिख बाय रिलीजन, तो उस इंसान के ऊपर भी क्या होगा, ये एक्ट अप्लाई होगा। उसके बाद हम आ जाते हैं क्लोज सी के ऊपर कि क्लोज सी क्या बात करता है। तो क्लोज सी बात करता है who is not, who is not a any person who is not a Muslim, Christian, Parsi और जू बाय रिलीजन। अगर कोई पर्सन मुस्लिम, मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी और जू नहीं है रिलीजन से, तो उसके, उसके ऊपर कौन सा एक्ट अप्लाई होगा, Hindu Marriage Act ही अप्लाई होगा। बट अनलेस, अनलेस कब तक, जब तक वो प्रूव नहीं कर देता कि वो जो वो पर्सन है, such person, such person would not have any uh, have been governed by the Hindu law or by the custom or usage as part of that law in respect of any of the matter dealt with herein if this act had not been passed. मतलब अगर ये एक्ट पास नहीं होता तो भी उस पर्सन के ऊपर कोई भी हिंदू लॉ और हिंदू के कस्टम और यूसेजेस नहीं लगते थे, वो उस चीज़ से गवर्न नहीं होता था। वो चीज़ अगर ये प्रूव कर देता है कोई पर्सन, उसी केस में उसके ऊपर ये एक्ट अप्लाई नहीं होगा। अदरवाइज़ कोई पर्सन जो मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी और जू नहीं है रिलीजन से, तो वो मान, मान लिया जाता है कि वो हिंदू है, तो इस केस में ये Hindu Marriage Act उस पर्सन के ऊपर अप्लाई होगा, ठीक है। अब हम इसका एक्सप्लेनेशन पार्ट देख लेते हैं। तो एक्सप्लेनेशन पार्ट में बोला गया है the following person are Hindu, Buddhist, Jain और Sikh by religion as the case में भी। किस केस में ये होंगे, मतलब कौन, अब हमने देखा कि ठीक है ये इन लोगों के ऊपर अप्लाई होगा, बट अब हमको ये देखना है कि ये लोग कौन होंगे, मतलब हिंदू, बुद्धिस्ट, जैन और सिख किन को माना जाएगा।
तो फर्स्ट बोलता है, इसका क्लोज ए बोलता है एनी चाइल्ड लेजिटिमेट और इलेजिटिमेट। चाइल्ड कैसा भी हो सकता है, लेजिटिमेट चाइल्ड भी हो सकता है आपका, इलेजिटिमेट चाइल्ड भी हो सकता है, उस जिसके बोथ मतलब दोनों पेरेंट्स क्या होंगे, both of parents are Hindu, Buddhist, Jain और सिख बाय रिलीजन, तो उसको भी क्या माना जाएगा, उसको भी हिंदू, बुद्धिस्ट, जैन और सिख बाय रिलीजन, उसका रिलीजन भी यही माना जाएगा, तो उसके ऊपर भी एक्ट अप्लाई होगा। तो ये हो गया हमारा क्लोज ए। तो इसमें हमको क्या याद रखना है, इसमें हमको याद रखना है कि बोथ पेरेंट्स, ठीक है, अगर both parents Hindu, Hindu, Buddhist, Jain और सिख के रिलीजन से, तो उनके ऊपर ये एक्ट अप्लाई होगा, उस चाइल्ड के ऊपर। क्लोज बी बात करता है एनी चाइल्ड लेजिटिमेट और illegitimate whose one parent is a Hindu, Buddhist, Jain और सिख बाय रिलीजन। मतलब इस केस में उन्होंने बोला कि एक उनका अगर एक भी पेरेंट है, फॉर एग्जांपल एक्स है जो मम्मा है उनकी और जो वाई है वो उनके फादर है, तो इस केस में क्या होगा कि अगर इनमें से एक पर्सन भी, फॉर एग्जांपल एक्स है वो हिंदू, बुद्धिस्ट, जैन और, अ, सिख है रिलीजन से, और जो वाई है वो किसी अदर रिलीजन से बिलोंग करते हैं, ठीक है, बट जो चाइल्ड है वो क्या करता है, उसको ब्रॉटअप कैसे किया गया है, उसको एक्स के अकॉर्डिंग ब्रॉटअप किया गया है, तो क्योंकि वो पूरे Hindu Hindu custom usage follow करता आया है, उसको ब्रॉटअप ऐसे ही किया गया है, तो उसके ऊपर भी Hindu marriage act 1955 अलाउ होगा। इसमें क्लियरली लिखा है brought up, brought up by a member of a tribe, community, group और family to which such parent belong. मतलब जो पेरेंट्स है जो हिंदू, बुद्धिस्ट, जैन है वो बिलोंग करते हैं, उस, उस फैमिली में उनको ब्रॉटअप किया गया हो, तो उस केस में भी क्या होगा, उनके ऊपर Hindu marriage act 1955 अलाउ लगेगा, ठीक है। अब हम आ जाते हैं इसके क्लोज 3 पर। वो बोलता है to any person who is convert और reconvert to the, to the Hindu, Buddhist, Jain और सिख बाय रिलीजन। मतलब कोई भी वो पर्सन जो हिंदू में कन्वर्ट हो चुका है, फॉर एग्जांपल एक पर्सन था एक्स, वो क्या था, वो किसी और रिलीजन से बिलोंग करता था, बट अब उसने अब क्या कर लिया है, उसने कन्वर्ट करके वो हिंदू बन चुका है वापस, तो वो एक बार हिंदू बन चुका है, तो वो क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया कि उसने अपने रिलीजन को कन्वर्ट कर लिया। फॉर एग्जाम्पल अगर सेकंड केस क्या हो गया कि अगर फॉर एग्जाम्पल एक पर्सन है ए और वो हिंदू ही है, बट उसको लगा और उसने अपने आप को कन्वर्ट कर लिया किसी अदर रिलीजन में, और उसको बाद में लगता है कि नहीं यार मुझे वापस से अपना खुद का रिलीजन या फिर कुछ बुद्धिस्ट, जैन या सिख रिलीजन में जाना है, तो वापस से वो री, री, रिकन्वर्ट कर रहा है अपने आप को हिंदू में, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में भी उसके ऊपर Hindu marriage act अप्लाई होगा। तो हम क्लोज सी देखेंगे कि any person who is convert और reconvert to the Hindu, Buddhist, Jain और सिख बाय रिलीजन, ठीक है। अब हम आ जाते हैं इसके क्लोज 2 पे। तो सेक्शन 2 क्लोज 2 बोलता है कि हाँ, सेक्शन 2 क्लोज 2 बात करता है कि अब ये एक्ट है, अब हमने अभी पहले क्या देखा क्लोज 1 में कि ये एक्ट किन लोगों पर अप्लाई होगा, तो और सेक्शन 2 बोल बताता है कि ये, ये, ये एक्ट किन लोगों पर अप्लाई नहीं होगा, ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे। तो ये किन पर अप्लाई नहीं होगा, ये शेड्यूल ट्राइब के, के ऊपर अप्लाई नहीं होगा, बट इसमें भी जो चीज़ मेंशन है वो ये है कि शेड्यूल ट्राइब जो कौन से शेड्यूल ट्राइब, सभी पर नहीं, जो आर्टिकल 3 कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 366 के क्लोज 25 में जो शेड्यूल ट्राइब्स मेंशन है, ये एक्ट उनके ऊपर अप्लाई नहीं होगा।
बट अगर सेंट्रल गवर्नमेंट अपने नोट ऑफिशियल गैजेट में एक नोटिफिकेशन पास कर देती है तो उस केस में ये उनके ऊपर भी अप्लाई हो सकता है, ठीक है। अब क्लोज थ्री बात करता है इसका, द एक्सप्रेशन हिंदू। जो एक्सप्रेशन हिंदू है वो सिर्फ हिंदूज़ के लिए नहीं होगा, उनके ऊपर भी अप्लाई होगा, included those persons who though not a Hindu by religion, उनके ऊपर भी एक्सप्रेशन हिंदू अप्लाई होगा अनलेस वो प्रूव नहीं कर देते हैं कि वो हिंदू नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं सेक्शन फोर के ऊपर, क्योंकि जो सेक्शन थ्री है, सेक्शन थ्री है डेफिनेशन क्लोज। तो हम डेफिनेशन क्लोज को, सारे डेफिनेशन को जब हम आगे के सेक्शंस में जब वो यूज़ होगी उसी के साथ हम सेक्शन थ्री को कवर करेंगे, इसको अलग से करने की एक नीड नहीं है। तो हम आ जाते हैं सेक्शन फोर के ऊपर, वो है overriding effect of the act. इसमें बात होती है कि ये जो एक्ट है ये एनी टेक्स्ट रूल और इंटरप्रिटेशन ऑफ हिंदू लॉ और कस्टम और usage as part of that law in force immediately before the commencement of this act. मतलब अगर कोई सा भी हिंदू लॉ या फिर कस्टम और यूसेज जो इस एक्ट के कमेंसमेंट के पहले यूज़ किया जाता था वो अब अपने इफेक्ट को क्या कर देगा, सीज टू हैव इफेक्ट, अब उसका इफेक्ट नहीं रहेगा with respect to the matters to which provision is made in this act. मतलब अगर इस एक्ट में उस चीज़ से रिलेटेड कोई प्रोविजन में यहाँ पे वो है, अगर इस एक्ट में कोई प्रोविजन है उससे रिलेटेड, तो कोई सा भी जो इसके पहले जो जब एक्ट आया है उसके पहले जब हिंदू लॉ या फिर कस्टम जो यूज़ होता था वो अब यूज़ नहीं होगा, ठीक है। ये बात करता है कौन, ये बात करता है क्लोज ए। क्लोज बी बोलता है कि एनी अदर एक्ट, कोई सा भी एक अदर एक्ट है जो इसके पहले पास हुआ था, ठीक है, जो किसके पहले पास हुआ है, Hindu marriage act 1955 के पहले आ, पास हुआ था, और उसके कोई से भी प्रोविज़न है अगर वो इनकन्सिस्टेंट है इस एक्ट के साथ, तो उस केस में वो भी क्या होगा, उसका भी इफेक्ट क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ठीक है गाइस, तो हमने सेक्शन वन टू फोर यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। Thank you so much guys, if you like the video then please like share and subscribe.